मुझे में चलने में आप सभी कस्वागते हैं आज के जो एक्जाम्पले सेंप्रिपिके सिंका है तो गिवन है स्क्वेरूट 2031 क्यूब माइनस 2019 होल क्यूब माइनस 2 होल डिवाद बे 6 इसका वैल्यू क्या होते है हमें परणट करना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे जो नुमरीटर में है वो पार्ग देखेंगे बाद में हम होल क्यूब स्क्वेरूट और डिवाद बे 6 का वैल्यू हम बाद में देखेंगे तो यह है 2031 क्यूब माइनस 2019 क्यूब माइनस 2 तो 2019 यहां करें क्यूब है तो यहां पर 2021 है तो हम इस 2021 को 2019 प्लस 2 हम कर सकते तो कर सकते 2021 ही बनते तो यह होल क्यूब रखको नेगेट्व टाइनस 2019 यह होल क्यूब माइनस 2 तो यहां पर 2019 हो गया और यहां पर भी 2019 हो गया हम यहाँ पर दोनों में है इसलिए हम यहाँ पर लेट करेंगे x equals 2019 तो 2019 के जग में अगर x put किया तो यह x plus 2 whole cube बनते हैं right minus y x cube यह जोल रहेगा minus 2 also as well तो x plus 2 whole cube इसको expand करेंगे हम x plus 2 whole cube को y plus b whole cube का identity यहाँ पर use करना पड़ेगा हमें तो y a cube plus b cube plus 3 times a into b times a plus b यह identity यहाँ पर use किया तो यहाँ पर a equals x हो रहे तो b का value 2 बन रहे हैं ठीक है तो इसके साथ से हम किया तो यह बनते हैं x cube plus 2 cube plus 3 times x into 2 times x plus 2 ठीक है तो minus x cube minus 2 आगे का यह जोल रहे हैं तो अगे यहाँ कर expand किया तो x cube plus 2 cube means 8 बनते हैं plus 3 into 2 into x means 6x बनेगा तो 6x times x plus 2 यह जोल रहेगा minus x cube minus 2 also n sorry तो 6x से दोनों को multiplication कर दो तब यह बनते हैं x cube plus 8 plus 6x square plus 62012 x minus x cube minus 2 तो यहाँ पर देखो यहाँ पर plus x cube है यहाँ पर quantity x cube है तो यहाँ पर हम दोनों इन दोनों को cut करेंगे तो next यहाँ पर सबसे बड़ा जो power x square काया है तो पहले लिखलेंगे तो 6x square plus 12x है plus 12x लखेंगे लिखलेंगे और plus 8 minus 2 means plus 6 यहाँ पर बनेगा plus 1 तो यह जो भाग है यहाँ से चालो करके यहाँ पर 2021 whole cube minus 291 whole cube minus 2 is equal to 6 times x square plus 2x plus 1 यह हो गया तो हम इसके जो numerator है इसके जगह में हम यह put करेंगे तो यह बनते है is equal to square root यहाँ पर 6 times x square plus 2x plus 1 यह numerator के में जगह में पूट किया तो divided by 6 है तो यह divided by 6 यह जो गया तो यह 6 और यह 6 निकल गया तो यहाँ पर remaining रहेगा square root x square plus 2x plus 1 ओके तो अगेल इस square root में x square plus 2x plus 1 है तो x square plus 2x plus 1 यह एक quadratic equation है तो यहाँ पर इसे हम x square plus x plus x plus 1 हम कर सकते हैं इन दोनों में x कामन है जाएगा तो x plus 1 कर दो plus 1 यहाँ पर कमन लेलो इन दोनों में x plus 1 कमन है जाएगा तो x plus 1 दोनों में है तो दोनों लेलो तो x plus 1 तो x plus 1 plus into x plus 1 means x plus 1 all square तो यह complete square of x plus 1 का है तो अंदर क्या करेंगे अब square root x plus 1 all square पूट करेंगे इसके जगे में तो अभी यह दोनों निकल जाएगा यहाँ पर square root है यहाँ पर square है तो दोनों अगर निकल लेलो तो इसका value only x plus 1 रहेगा लेकिन हम लेट किया है x is 2019 तो 2019 रिकाल कर दो तो x के जगे में अगर रिकाल किया तो इसका value बनते है 2019 plus 1 मतलब final answer 2020 2020 इसका answer क्या आ रहे है 2020 अगर वीडियो अच्छा लगा थो लेक कर दीजिए और विचे में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो दिखने के लिए बहुत बहुत दुनेवाद थैंक्यू झाल कुछ है झाल किए में प्राइब कीजिए झाल कि एफाल कि तोनेवाद दीज़ शोर्णने का राजर रहाद रहा है